हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे राजपूतों के बारे में। हम लोगों ने इससे पहले मौर्य, गुप्त और वर्धन वंश के बारे में पढ़ लिया है और आज हमारा टॉपिक हिस्ट्री से ही है, राजपूतों का कैसे उत्कर्ष हुआ, क्योंकि हम इसमें उत्तर भारत और दक्षिण भारत के दोनों ही वंश, राजपूतों के वंश आपके इस चैप्टर में है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट भी हैं, ठीक है। और राजपूत शब्द से हम समझते क्या हैं, राजपूतों का क्या अर्थ होता है? तो राजपूतों का अर्थ ये माना गया है कि ये संस्कृत के राजपुत्र से निकला हुआ शब्द है और क्षत्रिय राजाओं को, क्योंकि शासन हुआ करता था तो क्षत्रिय राजाओं को ही राजपूत कहा गया होगा, ऐसा माना जाता है। राजपूतों की जो उत्पत्ति है उसके विषय में भी कई विवाद हैं और माना जाता है, इसके कई सिद्धांत भी माने जाते हैं, उत्पत्ति के सिद्धांत भी हैं। तो पहली जो भारतीय उत्पत्ति का अर्थ है उसके अंतर्गत है कि क्षत्रियों की संतान ही रहते हैं, क्षत्रियों से ही राजपूत बने हैं। और इसमें जो भारतीय उत्पत्ति है उससे अर्थ, उसका अर्थ है कि सूर्यवंश और चंद्रवंश दो भागों में बटे हुए थे ये, और सूर्यवंशी और चंद्रवंशी हुआ करते थे। बाद में एक तीसरा वंश भी आया, यदुवंश जिनको कहा जाता है, इनको भी राजपूतों की श्रेणी में माना जाता है। फिर दूसरा आता है अग्निकुंड का सिद्धांत। अग्निकुंड का सिद्धांत क्या था? पृथ्वीराज रासो, जो कि पृथ्वीराज चौहान के दरबार में चंद्रबरदाई नाम के राजदरबारी थे, उनके द्वारा लिखित जो पृथ्वीराज रासो नाम का एक ग्रंथ है, उसमें ये कहा गया है कि ये क्षत्रियों, जो ये जो क्षत्रिय हैं ये अग्निकुंड से उत्पन्न थे। आ, कहा यह जाता है कि जब परशुराम के द्वारा क्षत्रियविहीन कर दिया गया था धरती को, तो ब्राह्मणों की रक्षा के लिए बहुत आ, एक कह सकते हैं कि मुश्किल खड़ी हो गई थी। तो इन कुछ ब्राह्मणों ने मिलकर आबू पर्वत पर जो है वो एक यज्ञ का आयोजन किया और यज्ञ के चालीसवें दिन चार राजपूत जातियां उस अग्निकुंड से उत्पन्न हुई थी, जिसमें प्रतिहार, परमार, चाहमान और चाहमान और पालों को कहा जाता है, ठीक है। तो ये ये जो वहाँ से उत्पन्न हुए, लेकिन इस बात को हम सत्य नहीं मान सकते हैं क्योंकि इस बात में ऐतिहासिकता का प्रमाण नहीं मिलता है। फिर तीसरा आता है विदेशी उत्पत्ति का सिद्धांत। तो कुछ इतिहासकार ऐसे भी हैं जो ये मानते हैं कि शक, सीथियन जो प्रजातियां जो भारत में आई, तो क्योंकि वो युद्ध प्रेमी थी, तो यहाँ पर जब वो आई तो उनको सम्मिलित कर लिया गया हिंदू धर्म में, और उनकी कार्य श्रेणी के आधार पर उनको राजपूतों में जो है वो दे दिया गया, राजपूतों में उनको सम्मिलित कर लिया गया। फिर कुछ ऐसी हैं जो मिश्रित की बात करती हैं। मिश्रित उत्पत्ति का सिद्धांत भी है कि शक, सीथियन, कुषाण, ये सभी जातियां जो जो भी युद्ध प्रेमी थी वो क्षत्रियों में सम्मिलित होकर और राजपूतों में सम्मिलित हो गए, मतलब उनके उनसे ही राजपूत बन गए।
तो सबसे पहले हम स्मिथ ने भी कहा है कि मुझे इस बात का संदेह नहीं है कि शक और कुषाण जब यहाँ पर आए होंगे तो उनका हिंदूकरण हुआ और वो क्षत्रिय वर्ग में सम्मिलित हो गए, क्योंकि कार्यों के आधार पर वर्ण व्यवस्था थी तो जो युद्ध प्रेमी थे उनको क्षत्रियों में सम्मिलित कर दिया गया और वो राजपूत बन गए। उत्तर भारत के आते हैं प्रमुख राजवंश। तो उत्तर भारत के प्रमुख राजवंशों में गुर्जर प्रतिहार, ठीक है, गुर्जर प्रतिहारों के बाद पंजाब का शाही वंश, गहड़वाल वंश, चौहान वंश और त्रिपुरी का कलचुरी वंश, परमार वंश, चंदेल, चालुक्य, ठीक है, ये सारे उत्तर भारतीय राजपूत हैं। गुर्जर प्रतिहार वंश जो है वो राजस्थान में मंदौर नामक स्थान पर इनकी उत्पत्ति का स्थान माना जाता है और इसका प्रथम शासक नागभट था। नागभट जो है उसने मंदौर को अपनी राजधानी बनाया और यहीं पर शासन करने लगा। हालाँकि इसके विषय में बहुत बड़ा कोई उल्लेख नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी नाग नागभट प्रथम के बाद जो नागभट प्रथम का पुत्र था वत्सराज, उसने शासन किया और वत्सराज के बाद नागभट द्वितीय। नागभट द्वितीय को एक उत्तम शासक कहा जा सकता है क्योंकि नाग भट्ट द्वितीय जो है वो एक ऐसा शासक था जिसने यहाँ पर अपने जो है अपनी सीमाओं को बढ़ाने के लिए कन्नौज पर आक्रमण किया और कन्नौज को वो अपनी राजधानी बनाना चाहता था, हालाँकि वो इसमें सफलता प्राप्त नहीं कर सका। फिर आता है नागभट द्वितीय। नागभट द्वितीय के बाद तीनों शासकों में जो तीन शासक, उस समय कई जातियाँ, राजपूत जातियाँ साथ साथ थीं, राष्ट्रकूट भी दक्षिण में शासन कर रहे थे, ठीक है, ध्रुव और गोविंद द्वितीय वगैरह दक्षिण के, ये दक्षिण के साथ राष्ट्रकूटों में जब हम चलेंगे तो हम आपको बताएँगे कि राष्ट्रकूटों में हालाँकि बहुत कंफ्यूजिंग है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा उत्तर भारतीय राजपूत और दक्षिण भारतीय राजपूत और राष्ट्रकूटों ने चोल वगैरह ने क्या किया, उधर चालुक्य वंश इधर है, ठीक है। उसके बाद आता है इसमें मिहिर भोज। मिहिर भोज का शासनकाल, मिहिर भोज को भी एक अच्छा शासक कहा जा सकता है, कुशल शासक कहा जा सकता है। 840 से 890 ईसा पूर्व 50 वर्षों तक मिहिर भोज का शासनकाल माना जाता है और इसने बंगाल के शासक देवपाल को पराजित किया था और राष्ट्रकूटों से भी इसका संघर्ष हुआ था, ठीक है। तो कहा जाता है कि मिहिर भोज इस वंश का अत्यधिक प्रतापी शासक हुआ। फिर उसके बाद महेंद्रपाल, मिहिर भोज का पुत्र महेंद्रपाल वो शासक बना, उसने मगध पर विजय करी और महेंद्रपाल ने राजशेखर की उपाधि, जो महेंद्रपाल ऐसा शासक था, शक्तिशाली शासक था कि उसने अपने राज में बहुत सारे विद्वानों को आश्रय दिया, प्रश्रय दिया। वो विद्या प्रेमी था और विद्वानों का आश्रयदाता था। तो इसी की राज्यसभा में प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान राजशेखर थे और इनकी प्रमुख रचनाएँ भी इस काल की आप लिख लीजिए, क्योंकि इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि इनसे पूछा जाता है कर्पूर मंजरी किसके द्वारा रचित है या काव्य मीमांसा किसने लिखी, तो कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, बाल रामायण और बाल महाभारत राजशेखर के द्वारा रचित है। संस्कृत के महान विद्वान किसके काल में थे? महेंद्रपाल के काल में, ठीक है। इसके बाद महिपाल हुआ, महिपाल के बाद उसका पुत्र देवपाल, विजयपाल, लेकिन ये तीनों ही बहुत निर्बल शासक हुए और अंत में इसी वंश में जो चालुक्य स्वतंत्र कोई भी शासक बहुत अच्छे से इस पर नहीं कर पाया और बाद में ये जो वंश है ये पूरी तरह से समाप्त हो गया। इसके बाद पंजाब के शाही वंश की बात करें, जिसमें कि जो कनिष्क के बाद यहाँ पर वासुदेव कुषाण वंश का अंतिम शासक कुषाण वासुदेव था और उसने, उसके बारे में कुछ खास जानकारी नहीं मिलती, लेकिन उसके बाद माना जाता है कि सातवीं शताब्दी में जब मुस्लिम शक्ति के कारण शाही जो परिवार था पंजाब का, उसके सामने एक बहुत बड़ा संकट उत्पन्न हो गया और जो शाही यहाँ पर आए, उन्होंने जो है काबुल पर अधिकार किया मुस्लिम जो जातियाँ थीं और शाहियों के लिए बहुत कठिन आ, कर दिया पंजाब में बसना। तो वो सीधे वहाँ से पंजाब में बस गए जाके शाही और अफ़गानिस्तान से क्योंकि मुसलमान यहाँ पर बार बार आक्रमण करते रहते थे तो बाद में जो सुबुकुद्दीन यानी कि मोहम्मद गोरी जो यहाँ पर था उसने भी यहाँ पर कई बार शासन किया लेकिन बाद में वो यहाँ से चला गया। गजनी। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि जो पंजाब का शाही शासन था, इसमें कोई बहुत बड़े शासक नहीं हुए क्योंकि उन्हें बार बार सुबुद्दीन को इसके जो है शास, आक्रमणों को सहन करना पड़ रहा था, है ना? मैं इसको हम सुबुकुद्दीन गजनवी गजनवी महमूद गजनवी कहते हैं, गोरी नहीं, सॉरी, ठीक है? तो ये यहाँ पर शासन करने के लिए आ रहा था और काफ़ी सारे आक्रमण उसने यहाँ पर किए। एक हज़ार में यहाँ पर भाग गया था तो आनंद पाल जयपाल ने हालाँकि इसमें पहले स्थान लिया, लेकिन उसके बाद आनंद पाल जब यहाँ का एक हज़ार एक से एक हज़ार तेरह ईस्वी तक शासन बना बना तो इसको यहाँ पर कई बार महमूद गजनवी के आक्रमणों का सामना करना पड़ा। तो यहाँ पर वो अपने शासन को पूरी तरह से आ, नहीं जो है वो कर पाया। उसने हालाँकि महमूद से युद्ध तो किया वीरतापूर्वक, लेकिन वो समाप्त हो गया। लेकिन उसके बाद आनंद पाल पे ने भी युद्ध किया, लेकिन उसकी मृत्यु हो गई और उसका त्रिलोचन पाल के सामने भी यही स्थिति आई। वो पहले महमूद गजनवी से परास्त हुआ, लेकिन जो है उसके बाद उसने फिर एक बार कोशिश करी, लेकिन उसके बावजूद भी वो परास्त हो गया और अंततः इस वंश का अंत हो गया। फिर आता है गहड़वाल वंश। गहड़वाल वंश कन्नौज और बनारस में इसकी उत्पत्ति हुई। इसके शासक गोविंद चंद और विजय चंद रहे। ठीक है, इसके शासकों में भी कोई बहुत महत्वपूर्ण शासक नहीं था, लेकिन जयचंद था। जयचंद के बारे में आप सब जानते होंगे कि जयचंद की पुत्री संयोगिता का हरण चौहान वंश के शासक पृथ्वीराज चौहान के द्वारा किया गया था और इसके कारण जयचंद की दुश्मनी हो गई थी पृथ्वीराज चौहान से। ठीक है, जयचंद ने जब मोहम्मद गोरी ने, सॉरी हाँ मोहम्मद गोरी ने जब आक्रमण किया पृथ्वीराज चौहान पर तो उसने उसका साथ नहीं दिया था। ठीक है, शहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी नाम था शासक का। तो उस जयचंद ने उससे शत्रुता निभाई थी चौहानों से। ठीक है, आ तो इसमें भी बाद में कहा जाता है कि मोहम्मद गोरी के हाथों ही जयचंद की मृत्यु हुई थी। चौहान वंश की बात करें, चौहान वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक था विग्रहराज। ठीक है, विग्रहराज ये इसको, इनको सूर्यवंशी कहा जाता है। इनको माना जाता है कि ये चौहान वंश जो है वो सूर्यवंशी थे और प्रथम शक्तिशाली शासक विग्रहराज द्वितीय। और इसके बाद इसने नर्मदा तक अपनी विजय को बना, बढ़ा लिया था। उसके बाद इसका पुत्र हुआ अजय राज, एक हज़ार पाँच से एक हज़ार तीस ईस्वी। अजय राज के बाद अर्णोराज, फिर विग्रहराज चतुर्थ, जिसे बीसल देव के नाम से जाना था। बीसल देव भी महान प्रतापी शासक हुआ। ये उच्च कोटि का स्वयं लेखक भी था और विद्वानों का बहुत प्रश्रयदाता था, मतलब विद्वानों को आश्रय दिया करता था। ठीक है, चौहान वंशों में जो अजय राज की बात है, अजय राज की अगर हम बात करें तो अजय वर्तमान जो अजमेर है वो माना जाता है कि अजय मेरु नाम से इस अजमेर राज्य की स्थापना, अजमेर जो शहर है उसकी स्थापना हुई, उसने करी थी। बाद में ये अजमेर हो गया, जबकि इसका नाम वास्तव में क्या था, अजय मेरु। ठीक है, उसके उसने नगर इस अजय मेरु नगर का जो है निर्माण भी कराया था और उसके भव्य मंदिरों का निर्माण कराया। फिर अर्णोराज था, अर्णोराज ने भी मुस्लिम पर आप आक्रमणकारियों को परास्त किया और बारहवीं शताब्दी में जो शासक हुआ बीसल देव, इसने तोमर, तोमरों से युद्ध किया और दिल्लियों को, दिल्ली को जीत लिया था। एक उच्च कोटि का लेखक और विद्वानों का आदर करने वाला, जैसे कि हमने पहले बताया, और सोमदेव नाम का एक लेखक इसकी सभा में था और हरिकेल नामक नाटक की रचना भी उसने की थी। फिर आता है इस वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक जो है चौहान। ठीक है, कौन? पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान का समय माना जाता है 1179 यानी कि ग्यारह से 1192 यानी कि 1192 ईस्वी तक, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक इस वंश का सर्वाधिक प्रतापी शासक पृथ्वीराज चौहान को माना जा सकता है। और कहा जाता है कि पृथ्वीराज चौहान <clears throat> जो है वो युद्ध नहीं हारता यदि जयचंद उसके खिलाफ नहीं जाता। ठीक है, इसके ही दरबार में इसका राज दरबारी था चंद्रबरदाई, और चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज के संबंध में, उसके राजकाल के संबंध में और उससे उसके बारे में एक पूरा ग्रंथ लिखा था जिसको पृथ्वीराज रासो के नाम से जाना जाता है। जयचंद का समकालीन था। ठीक है, जयचंद की पुत्री का हरण करने के कारण जयचंद को घोर शत्रु बना लिया था इसने अपना। ठीक है, और तुर्की राजाओं ने इसी शत्रुता का लाभ उठाया। ग्यारह और बानवे दोनों में तराइन का प्रथम एवं द्वितीय युद्ध हुआ। ये याद रखिएगा, तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का द्वितीय युद्ध। जो प्रथम युद्ध में तो मोहम्मद गोरी पराजित हो गया था, परंतु द्वितीय युद्ध में वो विजयी रहा, क्यों और उसके बाद अजमेर और दिल्ली में चौहानों की शक्ति समाप्त हो गई और एक तरह से वो नष्ट हो गया। फिर मालवा के परमार आते हैं। परमारों में भी कोई बहुत महत्वपूर्ण चीज़ नहीं है, ठीक है। <clears throat> पहले कलचुरी पढ़ लीजिए। कलचुरी में भी ऐसे कोई बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। जबलपुर के एक तेवर नामक स्थान पर इनकी उत्पत्ति का काल माना जाता है, यहीं से इनकी उत्पत्ति मानी जाती है। और इसका प्रथम शासक था युवराज प्रथम। युवराज प्रथम ने दसवीं शताब्दी के समय के चतुरांश में, मतलब दसवीं शताब्दी के अंत में चौथे चरण में वो बैठा था गद्दी पर और उसने बंगाल को जीता था, बंगाल और गुजरात के प्रांतों को उसने जीत लिया था। फिर इस वंश का एक प्रमुख शासक हुआ गांगेय विक्रमादित्य, जिसको गांगेय विक्रमादित्य क्यों कहा जाता था? क्योंकि उसने अपने ऐश्वर्य से इस वंश की एक अच्छे ऐसे वंश की, कलचुरी वंश की कीर्ति को बढ़ाया था, ठीक है। फिर गांगेय के बाद कर्ण हुआ इसका पुत्र, और कर्ण ने भी जो भी गांगेय विक्रमादित्य ने प्रतिष्ठा पाई थी उसको बनाए रखा, ठीक है। कन्नौज भी इसके अधिकार में था, मालवा के और बुंदेलखंड का काफ़ी प्रांत इसके हाथ में था, लेकिन <clears throat> अंत तक उसके हाथ में नहीं रहा और उसके बाद जो है मालवा के परमारों ने स्थापित कर लिया इसकी उस पर। तो उसमें मालवा का संस्थापक कौन था? उपेंद्र कृष्णराज। और कृष्णराज भी कह सकते हैं कि ये राष्ट्रकूटों का सामंत रहा था। इसने यहाँ पर कृष्णराज ने यहाँ पर अपना शासन स्थापित किया, परमारों की सत्ता को स्थापित किया। और उपेंद्र का उत्तराधिकारी हुआ हर्ष, ठीक है। श्रीहर्ष, श्रीहर्ष के बाद मुंज, मुंज को महत्व महत्वपूर्ण कहा जा सकता है। 970 से नौ नौ सौ नब्बे ईस्वी तक का इसका शासनकाल माना जा सकता है मुंज का। और ये इसने कलचुरी वंश की जो कह सकते हैं कि युवराज द्वितीय को उसने हराया था और वहाँ पर भी अपनी, अपने वंश को स्थापित किया था। तो परमार वंश के को, की प्रतिष्ठा को बढ़ाने में इसका महत्वपूर्ण हाथ था। और माना जाता है कि इसके बाद इसने जो है कई उपाधियों को भी मुंज ने धारण किया था, अमोघ वर्ष, उत्पल राज, श्री वल्लभ, ठीक है। और ये मतलब एक ऐसा शासक था जिसने कुछ साम्राज्य विस्तार किया और बहुत सारे पुराने जीते हुए राज्यों को स्वयं, हारे हुए राज्यों को स्वयं जीता। फिर भोज आता है इसी में।
भोज शासक आता है, ये भी राजा वाकपति का भतीजा था और महमूद गजनवी के आक्रमण को रोकने के लिए इसने कई सारे संघ भी बनाए थे, लेकिन अंत में लड़ते लड़ते वो मारा गया था भोज। फिर <clears throat> Chandel का वंश आता है बुंदेलखंडों में। चंदेलों को बुंदेल राजपूत शासकों में भी इसमें चंदेलों को भी महत्वपूर्ण माना जाता है। और यशोवर्मन के शासनकाल में प्रतिहारों से ये साम्राज्य जब अलग हुआ तो चंदेलों ने महोबा, कालिंजर, खजुराहो इसमें कई जो है निर्माण कार्य कराया और बहुत सारी इमारतों को बनवाया। स्मिथ <clears throat> ने भी कहा है कि चंदेल भारी व गौड़ों की जो जाति है भारतीय, उनके आदिवासी थे। तो चंदेलों का भी इस वंश का प्रथम जो शासक था वो यशोवर्मन था। नौ सौ तीस ईस्वी से 950 ईस्वी तक उसने यहाँ शासन किया। यशोवर्मन का सबसे शक्तिशाली पुत्र हुआ 950 से 1002 तक जिसने शासन किया वो था धंग। और धंग इसलिए प्रसिद्ध है कि उसने न, जो है उसका साम्राज्य भी काफ़ी बड़ा था, नर्मदा, यमुना और बनारस तक उसने अपने शासन को फैलाया। और जो प्रसिद्ध खजुराहो मंदिर है, ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, खजुराहो मंदिर का निर्माण भी उसने कराया था, ठीक है। लेकिन वही जब उस समय महमूद का मोहम्मद सॉरी मोहम्मद गोरी का आक्रमण हो रहा था और उसने इनकी कीर्ति को कहीं ना कहीं आ, समाप्त करने की कोशिश करी, लेकिन आ, उसके बाद फिर कीर्तिवर्मन, मदनवर्मन और परमर्दन इसमें शासक हुए। आ, बहुत अधिक जो है वर्णन इसलिए नहीं मिलता है क्योंकि जब पृथ्वीराज चौहान के बाद जो है बहुत अधिक इसका वर्णन नहीं मिलता है। वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने उसके राज को जीत लिया था और उसके बाद चंदेलों का शासन चलता रहा था। बहुत लंबे समय तक चंदेलों की शक्ति नहीं टिकी थी, ठीक है। <clears throat> फिर आता है मूल राज, सॉरी गुजरात के चालुक्य। गुजरात के चालुक्यों में मूलराज प्रथम जिसने जिसकी अध्यक्षता में राजधानी का निर्माण हुआ, पाटन राजधानी बनाई गई गुजरात में ही। अनहिल पटन प्रारंभिक नाम था, वर्तमान का जो गुजरात में पाटन है, उत्तरी पाटन। और वो शैव मतावलंबी मतलब शैवों को मानने वाले, शैव धर्म को मानने वाले थे। शैव धर्म मतलब शिव की पूजा करने वाले, इसलिए उन्होंने अनेक मंदिरों का चालुक्यों ने निर्माण कराया। और उसके बाद उसका पुत्र हुआ भीम प्रथम। और भीम प्रथम के बाद जो उसका महा उसका जो पौत्र था जयसिंह सिद्धराज, ठीक है, वो हुआ।
अवंतीनाथ नाम के उपाधि को जयसिंह सिद्धराज ने धारण किया था। इसने भी अनेक मंदिरों का निर्माण कराया। कुमारपाल, अजयपाल इसके उत्तराधिकारी हुए, लेकिन बहुत अधिक इस वंश के बारे में जो है वो इसकी कलाओं के बारे में जानकारी मिलती है जो हम आगे आपको बताएँगे, ठीक है। इसके बाद आता है पाल वंश जो उत्तर में था, इसमें धर्मपाल, देवपाल दो शासक हुए थे। और उसके बाद सेन वंश की बात करते हैं। सेन वंश के बाद कहीं ना कहीं उत्तर भारत में जो ये सेन वंश में कई सारे शासक हुए, सामंत सेन, विजय सेन, बल्लाल सेन और लक्ष्मण सेन। लक्ष्मण सेन के दरबारी कवि जो है वो जयदेव थे। ये रचना इनकी पूछी जाती है जयदेव की, गीत गोविंद किसके द्वारा रचित है? तो गीत गोविंद जयदेव के द्वारा रचित है। अब आती है इनकी राजनीतिक सभ्यता और संस्कृति। ये हम नेक्स्ट में पढ़ाएँगे, क्योंकि अभी आप केवल इसके बारे में पढ़िए कि क्या है, कौन कौन से शासन में उत्तरी में। नेक्स्ट जो आपका वीडियो होगा वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उसमें हम राजपूतों की संस्कृति और सभ्यता के बारे में बात करेंगे, कौन कौन से मंदिरों के निर्माण करवाए और कौन कौन सा मुख्य रूप से इनकी कैसी केंद्रीय व्यवस्था थी, प्रांतीय कैसी व्यवस्था थी, ठीक है। तो वो नेक्स्ट में होगा आपका। आज के लिए आपको अगर कोई दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हैं।